ये है class 10 geography chapter 7 mineral and energy resources of India का लेक्चर 2। पहले लेक्चर में हम आयरन ओर के बारे में पढ़े हैं। इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे मैंगनीज, कॉपर और bauxite के बारे में। सबसे पहले देखते हैं मैंगनीज के बारे में। मैंगनीज क्या है? Basic raw material for manufacturing alloys. जो एलॉयज़ बन रहे हैं मीन्स आयरन के साथ जो मिक्स करके जो सामान बनाया जा रहा है, स्टील बनाया जा रहा है, आयरन से ही बनाया जा रहा है। तो आयरन में मिक्स करके, मैंगनीज को मिक्स करके क्या बहुत से एलॉयज़ बनाए जा रहे हैं। ठीक है, ये क्या है? ये रॉ मटेरियल है, मीन्स ज़्यादातर जो एलॉयज़ बनाए जा रहे हैं वो मैंगनीज का यूज़ कर रहे हैं। स्ट्रेंथनिंग ऑफ स्टील, स्टील में स्टील में मैंगनीज मिला रहे हैं तो इससे क्या हो रहा है, स्टील की स्ट्रेंथनिंग और बढ़ रही है, मीन्स मजबूती स्टील की और ज़्यादा इंक्रीज हो रही है। ठीक, और मैंगनीज से और क्या-क्या चीज़ें बन रही हैं, जैसे ब्लीचिंग पाउडर बन रहा है मैंगनीज से, इंसेक्टिसाइड्स बन रहे हैं, पेंट्स बन रहे हैं, बैटरीज, चाइना क्ले, ये सब क्या है? ये सब कुछ प्रोडक्ट हैं, कुछ सामान हैं जो मैंगनीज से बनाए जाते हैं। समझ में आया? मैंगनीज क्या है? ये बेसिक रॉ मटेरियल है। क्या बनाने के लिए? एलॉयज़ बनाने के लिए। एलॉयज़ जो आयरन और स्टील में मिक्स करके जो एलॉयज़ बनाए जा रहे हैं, और कौन सा रॉ मटेरियल मिक्स कर रहे हैं? मैंगनीज मिक्स कर रहे हैं। मैंगनीज को अगर हम स्टील में मिलाते हैं, स्टील में मैंगनीज मिला हुआ है तो उससे क्या होगा? स्टील की मजबूती इंक्रीज हो जाती है। कुछ एग्जाम्पल हैं जैसे ब्लीचिंग पाउडर बनाया जाता है मैंगनीज से, इंसेक्टिसाइड्स, पेंट्स, बैटरीज और चाइना के। ठीक है, इसका डिस्ट्रीब्यूशन देखते हैं। India is second largest producer. पूरे वर्ल्ड में, पूरे वर्ल्ड में अगर देखें तो इंडिया क्या है? सेकंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है मैंगनीज का। ठीक, सब सेकंड लार्जेस्ट है, मीन सेकंड नंबर पे आ रहा है जहाँ पर ज़्यादा मैंगनीज का प्रोडक्शन हो रहा है। आयरन ओर का देखें, आयरन का अगर हम देखें तो कौन सी रैंक है? सेवेंथ रैंक है। ठीक है, डिस्ट्रीब्यूशन में कुछ मेजर स्टेट हैं जहाँ पर मैंगनीज ज़्यादा पाया जा रहा है, जैसे उड़ीसा है। उड़ीसा में कुछ डिस्ट्रिक्ट हैं जैसे क्योंझर, मयूरभंज, सुंदरगढ़, कालाहांडी, ये सब उड़ीसा के स्टेट, उड़ीसा में ही प्लेस हैं।
जहाँ पर मैंगनीज पाया जा रहा है। उड़ीसा मतलब इंडिया में जितना भी प्रोडक्शन हो रहा है मैंगनीज का, जितना भी प्रोड्यूस हो रहा है मैंगनीज पूरे इंडिया में 38% कहाँ से हो रहा है? उड़ीसा का। ठीक है, मान लीजिए ये क्या है, इतना मैंगनीज हो रहा है तो इसका 38%, इसका 38% कहाँ से आ रहा है? उड़ीसा से आ रहा है। ठीक है, मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश में है बालाघाट, छिंदवाड़ा, जबलपुर, झाबुआ, ये कुछ प्लेस हैं मध्य प्रदेश में जहाँ पर मैंगनीज निकलता है, मैंगनीज का प्रोड्यूस हो रहा है मैंगनीज। मध्य प्रदेश अबाउट 12%, पूरे इंडिया में जितना भी प्रोड्यूस हो रहा है मैंगनीज उसका 12% प्रोड्यूस कहाँ से हो रहा है? मध्य प्रदेश से हो रहा है। समझ में आया? इसे नोट करिए। हम कुछ और डिस्ट्रीब्यूशन देखते हैं। नेक्स्ट है मैंगनीज और किन किन स्टेट्स में पाया जाता है, जैसे महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र में नागपुर और भंडारा डिस्ट्रिक्ट में। महाराष्ट्र अबाउट 25% जित प्रोड्यूस कर रहा है, जितना पूरे इंडिया में प्रोड्यूस हो रहा है मैंगनीज उसका 25% महाराष्ट्र से हो रहा है। किन जगहों से? नागपुर और भंडारा से। कर्नाटक में ज़्यादा जहाँ पर मैंगनीज निकल रहा है वो है संदूर, नॉर्थ कनारा, तुमकुर और शिमोगा। कर्नाटक अबाउट 14%। ठीक है, आंध्र प्रदेश में देखें तो श्रीकाकुलम एंड विशाखापट्टनम ये दो डिस्ट्रिक्ट हैं जहाँ से मैंगनीज निकल रहा है अबाउट 4%। आंध्र प्रदेश से अबाउट 4% का प्रोड्यूस हो रहा है मैंगनीज। गुजरात में पंचमहल और वडोदरा से मैंगनीज निकल रहा है। बिहार हजारीबाग से, बिहार में हजारीबाग से मैंगनीज मिल रहा है। समझ में आया? महाराष्ट्र में नागपुर और Bhandara about 25%, Karnataka Sandur, north Canara, Tumkur, Shimoga about 14%, Andhra Pradesh में श्रीकाकुलम एंड विशाखापट्टनम अबाउट 4%, गुजरात में पंचमहल एंड वडोदरा और बिहार में हजारीबाग। समझ में आया? ये क्या था? मैंगनीज। इसे नोट करिए। हम कॉपर के बारे में पढ़ते हैं। नेक्स्ट mineral पढ़ते हैं कॉपर के बारे में। Copper extracted from ores like चालो चाल्कोकाइट, मेलाकाइट और क्यूपराइट। कॉपर किस ओर से निकल रहा है? कौन से कॉपर ओर से निकल रहा है?
जैसे चैल्कोकाइट, ये क्या है? ये कॉपर ओर है जिससे क्या निकल रहा है? कॉपर मिल रहा है हमें। मेलाकाइट और क्यूप्राइट, ये कुछ और हैं जिसमें कॉपर की क्वांटिटी दूसरे इम्प्योरिटीज़ के, अ, कंपेयर में ज़्यादा है। ठीक है, यूजेस क्या है? कॉपर क्या है? गुड कंडक्टर है इलेक्ट्रिसिटी का। कॉपर गुड कंडक्टर है इलेक्ट्रिसिटी का, मीन्स कॉपर में इलेक्ट्रिसिटी तुरंत पहुंच जा रही है, इलेक्ट्रिसिटी इसमें कंडक्ट कर रही है। इस वजह से ये ज़्यादातर कहाँ पर यूज़ होते हैं? वायर्स बनाने में, वायर्स जिससे इलेक्ट्रिसिटी पास हो रही है, केबल्स बनाने में। Uses in electrical industry, electrical industry में मीन्स ऐसी इंडस्ट्री जहाँ पर जितने भी इलेक्ट्रिसिटी से रिलेटेड सामान बन रहे हैं, वायर बन रहे, केबल बन रही, या जो भी इलेक्ट्रिसिटी से चलने वाली चीज़ें हैं वो, अ, इंडस्ट्रीज़ में क्या यूज़ किया जाता है? कॉपर यूज़ किया जाता है। जैसे वायर्स बनाए जाते हैं, केबल्स बनाई जाती है, मीन्स केबल्स जो काफ़ी मोटी तार होती है उसे यूटेंसिल्स बर्तन भी बनाए जाते हैं कॉपर से। रेफ्रिजरेटर, फ्रिज जो होती है रेफ्रिजरेटर, उसमें भी यूज़ किया जाता है कॉपर का। डिफेंस इंडस्ट्री, डिफेंड, डिफेंस इंडस्ट्री में, जिस इंडस्ट्री में डिफेंस के लिए सामान बन रहे हैं, जैसे वेपन हो रहा हो गया, गन बन रही है, पिस्टल बन रही है, या जितने भी डिफेंस से रिलेटेड जो सामान है उसमें कॉपर का यूज़ किया जा रहा है। और कॉपर अगर आयरन और निकल के साथ मिला दिया जाए, मतलब कॉपर में आयरन और निकल को मिक्स कर दिया जाए तो उससे क्या बनता है? स्टेनलेस स्टील बनता है। ठीक है, स्टेनलेस स्टील बनता है। और कॉपर को अगर निकल के साथ मिला दिया जाए तो मोरल मेटल बनता है। कॉपर को जिंक के साथ मिला दिया जाए तो ब्रास बनता है, और कॉपर को टिन के साथ मिला दिया जाए तो ब्रॉन्ज बनता है। समझ में आया क्या है? गुड कंडक्टर है इलेक्ट्रिसिटी का। कॉपर किस ओर से निकल रहा है? चैल्कोकाइट, मैलाकाइट और क्यूप्राइट से। आयरन और निकल के साथ मिलाया जाए कॉपर को तो स्टेनलेस स्टील बनता है, निकल के साथ मिलाया जाए तो मॉरल मेटल, जिंक के साथ तो ब्रास, और टिन के साथ कॉपर को मिलाया जाए तो ब्रॉन्ज बनता है। समझ में आया कॉपर के बारे में? इसे नोट करिए, इसका डिस्ट्रीब्यूशन देखते हैं। नेक्स्ट है कॉपर का डिस्ट्रीब्यूशन देखते हैं, मीन्स कहाँ कहाँ पर कॉपर पाया जा रहा है। एमपी, मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा कॉपर निकलता है, मीन्स कॉपर सबसे ज़्यादा किस स्टेट में पाया जाता है? मध्य प्रदेश में। कॉपर सिर्फ तीन स्टेट्स में पाया जाता है, मध्य प्रदेश, राजस्थान और झारखंड में।
मध्य प्रदेश में तारेगांव, बालाघाट, खेरती बाजार, बारागांव, ये कुछ प्लेस है जहाँ पर मध्य प्रदेश में कॉपर पाया जा रहा है। राजस्थान में देखें अरावली हिल्स में खेतरी सिंघोना बेल्ट ऑफ झुंझुनू, खेतरी प्लेस है, ये कहाँ पर है? सिंघाना बेल्ट, झुंझुनू की सिंघाना बेल्ट में खेतरी है और यहाँ पर कॉपर निकलता है, कॉपर पाया जाता है। अलवर, किसानगढ़, ये सब प्लेसेस कहाँ के हैं? राजस्थान के हैं, जहाँ पर कॉपर निका-, निकलता है। झारखंड, झारखंड में राखा, मोसलबानी, हजारीबाग और पलामू, ये कुछ प्लेसेस हैं कहाँ के? झारखंड के, जहाँ पर कॉपर निकलता है, कॉपर पाए जाते हैं। समझ में आया इतना? ये कॉपर है, इसे नोट करिए। हम बॉक्साइट के बारे में पढ़ते हैं। नेक्स्ट है bauxite mineral. Bauxite mineral के बारे में पढ़ते हैं। ओर ऑफ एल्यूमिनियम, bauxite कहाँ से मिलता है? एल्यूमिनियम के ओर से बॉक्साइट मिलता है। ठीक है, जो एल्यूमिनियम का ओर होता है, मतलब जैसे ये क्या है, ये एक रॉक है बहुत बड़ी सी, इसमें क्या है, एल्यूमिनियम ज़्यादा है, एल्यूमिनियम मान लीजिए सिक्सटी परसेंट है, तो फोर्टी परसेंट जो बचा तो उसमें और कुछ इम्प्योरिटीज़ होंगी, और एल्यूमिनियम के ओर के साथ क्या मिलता है, बॉक्साइट मिलता है। क्या मिलता है? बॉक्साइट मिलता है। ठीक है, formed in tertiary period, bauxite को बनने में बहुत टाइम लगता है। Tertiary period formed by, formed in tertiary period, tertiary period मतलब क्या है, 65.5 मिलियन से 2.6 मिलियन ईयर पहले। ठीक है, मतलब अगर, अ, 2.6 मिलियन पहले या 65.5 मिलियन पहले से, मतलब इतना टाइम लगता है उसे बनने में। ठीक है, समझ में आया? 65.5 मिलियन से 2.6 मिलियन के बीच का टाइम लगता है बॉक्साइट बनने में, बॉक्साइट को बनने में, और इसी को क्या कहते हैं, टर्शियरी पीरियड कहते हैं। ठीक है, aluminium hydroxide and oxide, bauxite किसमें से मिलता है? एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड से और एल्यूमिनियम ऑक्साइड से। एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड से हमें क्या मिलता है? बॉक्साइट मिलता है, ये ओर है, और एल्यूमिनियम ऑक्साइड ये भी ओर है जिसमें से बॉक्साइट मिलता है। ठीक है, alumina and then aluminium by electrolysis.
क्या करते हैं, जो ऑक्साइड है, हाइड्रोक्साइड है और एल्यूमिनियम ऑक्साइड है, इससे एल्यूमिनियम को कैसे अलग करते हैं? इलेक्ट्रोलिसिस के थ्रू। इलेक्ट्रोलिसिस क्या है? ये एक प्रोसेस है जिससे उस कंपोनेंट में ये जो सामान है, जो mineral है, इसमें क्या करते हैं, इलेक्ट्रिसिटी पास करते हैं, जिससे क्या होता है, हाइड्रोक्साइड अलग हो जाता है, ऑक्साइड अलग हो जाता है और एल्यूमिनियम अलग हो जाता है। ठीक है, जब पहले इलेक्ट्रोलिस इलेक्ट्रोलिसिस प्रोसेस करते हैं तो पहले एलुमिना अलग होता है, एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड से एलुमिना अलग होता है और फिर इसके बाद इलेक्ट्रोलिसिस से ही ये किस में कन्वर्ट हो जाता है, एल्यूमिनियम में। ठीक है, bauxite के बारे में देखते हैं। bauxite कैसा है? नॉन कोरोसिव मेटल है, मीन्स एल्यूमिनियम का ही पार्ट है। bauxite क्या है? एल्यूमिनियम ही है। नॉन कोरोसिव मेटल, एल्यूमिनियम क्या है? नॉन कोरोसिव मेटल है, मीन्स इसमें कोरोजन नहीं पड़ता। जैसे आयरन है, आयरन क्या होता है, उसमें जंग लग जाता है, कोरोजन हो जाता है, जिससे आयरन धीरे धीरे उसकी क्वालिटी ख़राब होने लगती है। लेकिन एल्यूमिनियम में ऐसा नहीं होता है। Good conductor of heat and electricity, good conductor है हीट का, मीन्स एल्यूमिनियम बहुत जल्दी गर्म हो जाता है और एल्यूमिनियम से इलेक्ट्रिसिटी भी पास हो सकती है। विद कॉपर एंड मैग्नीशियम, अगर एल्यूमिनियम को कॉपर में मिलाया जाए या फिर एल्यूमिनियम को मैग्नीशियम में मिलाया जाए तो क्या बनेगा? ड्यूरलमिन बनेगा। एल्यूमिनियम है, एल्यूमिनियम में कॉपर मिला दिया जाए, मैग्नीशियम मिला दिया जाए तो क्या बनता है? ड्यूरलमिन। ड्यूरलमिन क्या है? ड्यूरलमिन मैन्युफैक्चर ऑफ एयरक्राफ्ट, जो एयरक्राफ्ट बनाई जाती हैं, जैसे एरोप्लेन है, हेलीकॉप्टर है, तो ये सब जो एयरक्राफ्ट है उसको बनाने में ड्यूरलमिन का यूज़ किया जाता है। रेलवे कोच, रेलवे के जो पैसेंजर कोच होते हैं, जो ट्रेन्स में पैसेंजर कोच होते हैं, उसको बनाने में भी ड्यूरलमिन का यूज़ किया जाता है। समझ में आया? और क्या यूज़ करते हैं? एल्यूमिनियम से यूटेंसिल्स बनाए जाते हैं, मीन्स एल्यूमिनियम से बर्तन भी बनते हैं। थिन फॉइल्स, फॉइल भी बनती है, एकदम थिन फॉइल बनती है, मीन्स काफ़ी पतली फॉइल बनती है, एल्यूमिनियम फॉइल। ठीक है, कई जगहों में देखते हैं जो फूड है तो उसको पैक करने के लिए, ठीक है, एल्यूमिनियम फॉइल का यूज़ किया जाता है। समझ में आया? ये क्या था? bauxite था। इसे नोट करिए, bauxite कहाँ पर पाए जाते हैं, इसके डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में देखते हैं।
नेक्स्ट देखते हैं bauxite का डिस्ट्रीब्यूशन, कहाँ कहाँ पर bauxite पाया जाता है। सबसे पहले देखते हैं उड़ीसा। उड़ीसा में, इंडिया में देखें तो उड़ीसा स्टेट में सबसे ज़्यादा bauxite प्रोड्यूस होता है। उड़ीसा में कहाँ कहाँ? कालाहांडी, संबलपुर, ठीक है, ये दो डिस्ट्रिक्ट है जहाँ पर bauxite निकल रहा है। Orissa about forty percent, about forty percent का प्रोड्यूस हो रहा है bauxite. झारखंड में पालमपुर एंड रांची में, छत्तीसगढ़ में अमरकंटक, राजगढ़ और बिलासपुर, ये कहाँ पर है? छत्तीसगढ़ में मिल रहे हैं। मध्य प्रदेश में है शहडोल, मंडला और बालाघाट, जहाँ पर bauxite निकल रहा है। महाराष्ट्र में कोल्हापुर है। तमिलनाडु में सलेम एंड मदुरई, मीन्स सलेम और मदुरई जो डिस्ट्रिक्ट है, प्लेस है तमिलनाडु में, वहाँ पर bauxite निकल रहा है। कर्नाटक में बेलगम एंड साउथ कनारा, बेलगम और साउथ कनारा में। आंध्र प्रदेश में भी है, आंध्र प्रदेश में विशाखापट्टनम में, विशाखापट्टनम डिस्ट्रिक्ट में, और उत्तर प्रदेश और गोवा में भी bauxite मिलता है, प्रोड्यूस होता है। समझ में आया ये किसके बारे में हम पढ़े? bauxite के बारे में, मैंगनीज के बारे में पढ़े, कॉपर और bauxite, ये तीन mineral के बारे में हमने आज कवर किया है। क्लियर हुआ? नेक्स्ट लेक्चर में हम पढ़ेंगे एनर्जी रिसोर्सेज के बारे में। Thank you for watching this lecture.